अगर आप भी delhi का income certificate बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। वीडियो को end तक वो ज़रूर कीजिएगा। Iss video mai मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन घर पे बैठे हुए ही अपना income certificate ईजिली बनवा सकते हैं। साथ ही income certificate से जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों, आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल कंप्यूटर ब्राउजर को ओपन कर लेना है और सर्च करना है delhi की मेन वेबसाइट जो कि है e district Delhi. E district Delhi search करने के बाद जो पहला लिंक आता है आपको, उस लिंक पे ही आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप ई डिस्ट्रिक्ट की मेन वेबसाइट पे आ जाएंगे जो कि delhi की ई डिस्ट्रिक्ट मेन वेबसाइट है, e district dot Delhi dot G O dot in. इस वेबसाइट का लिंक मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपको जाना है न्यू यूजर के ऑप्शन में। यहाँ पे आपको registration करना है सबसे पहले, क्योंकि आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड चाहिए। उसके लिए registration कैसे करना है, इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, उसका फुल प्रोसेस मैंने आपको उस वीडियो में समझाया हुआ है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो मेरी इस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इस वीडियो को देखकर आप registration कर सकते हैं और अपना यूजर आईडी पासवर्ड गेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास यूजर आईडी पासवर्ड पहले से ही मौजूद है, तो मैं यहाँ पे आपको लॉगिन करके दिखा लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लॉगिन के ऑप्शन पे जा सकते हैं या फिर आप होम पे जाके अगर आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड है तो आपको जाना कहाँ पे है, रजिस्टर यूजर लॉगिन के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद आप डायरेक्ट लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। लॉगिन पेज पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड और कैप्चा देना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अगर आपने पहले रजिस्टर किया हुआ है और अपना आप यूजर आईडी पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे आपको फॉरगेट करना है, इसके लिए देखिए ऑप्शन मिलता है फॉरगेट यूजर आईडी पासवर्ड। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड फॉरगेट भी कर सकते हैं। इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है कि कैसे आप अपना गेट करेंगे यूजर आईडी पासवर्ड। इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। तो मैं दोबारा से होम पे जाता हूँ और दोबारा से मैं यहाँ पे रजिस्टर यूजर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं जल्दी से अपना पे यूजर आईडी पासवर्ड और कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेता हूँ। तो आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड गेट भी कर सकते हैं या फिर न्यू registration कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे आईडी पासवर्ड थी तो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद देखिए अब आप डैशबोर्ड पे आ जाएंगे जहाँ पे आपको कैंडिडेट की प्रोफाइल शो करेगी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपको कुछ भी अप्लाई करना है, कोई भी income certificate, DOMICILE certificate, कोई भी यहाँ पे अपना अप्लाई करना है तो जाना है आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन में। अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन में आपको ऑप्शन मिलता है अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको पहुंच जाएंगे आप सर्विसेज, यहाँ पे आपको सारी सर्विसेज शो करेंगी। तो यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर जाना है और उसमें स्क्रॉल करके सर्च करना है इशुएंस ऑफ income certificate, जो कि आपका फोर्टी नंबर पे होता है। इसमें आपको देखिए यहाँ पे फोर्टीन डेज का टाइम लगता है इसको बनने में।
और इसके लिए आपको अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई के ऑप्शन के क्लिक करेंगे, आपकी बेसिक पर्सनल डिटेल आपको शो करेगी। इसको आप चेकआउट कर लीजिएगा। इस अगर आपके पास बेसिक पर्सनल डिटेल में कुछ करेक्शन करना है तो आपको स्क्रॉल करना है और एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। अगर आपकी पर्सनल डिटेल आपकी यहाँ पे सही है तो आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे, जो कि आपका रहेगा सर्विस रिलेटेड डिटेल आपका आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो इसके लिए आपको स्कूल जाना है और पहला आपका ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो कि आपका पर्पज़ देना है आपको सर्टिफिकेट बनवाने का। यहाँ पे आप एजुकेशन इंस्टीट्यूट के लिए आप ये income certificate बनवा रहे हैं, राशन कार्ड के लिए बनवा रहे हैं, किसके लिए बनवा रहे हैं और यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एजुकेशन इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है रेजिडेंस का कि आप यहाँ जो delhi के अंदर आपके का घर है तो आप ओनर सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप रेंट पे रहते हैं तो आप रेंट सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप रेंट सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे रेंट देना है कि आप मंथली कितना रेंट पे करते हैं। तो यहाँ पे मेरा अपना कैंडिडेट का अपना घर है तो यहाँ पे मैं ओनर सेलेक्ट कर लेता हूँ। प्लेस ऑफ रेजिडेंस सेलेक्ट करने के बाद थर्ड स्टेप आता है कि वेदर income certificate आपने पहले बनवाया है तो यस कीजिएगा, अदरवाइज नो कर दीजिएगा। तो आप फ्रेश अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको नो ही रखना है। यहाँ पे थर्ड स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपको अब देखिए फोर्थ स्टेप करना है, जो कि है अगर कैंडिडेट के नाम से इलेक्ट्रिक बिल कनेक्शन है तो यहाँ पे यस कीजिएगा, अदरवाइज आपको नो करना है। तो कैंडिडेट के नाम पे यहाँ पे मेरा इलेक्ट्रिक बिल कनेक्शन है तो मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। यस करने के बाद देखिए अब यहाँ पे करना क्या है, इसमें आपको देना है जो आपके लास्ट मंथ की रीडिंग कितनी आई है, लास्ट मंथ की जो बिल आया है वो कितना आया है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। इसके बाद आपको फिफ्थ स्टेप पे जाना है। फिफ्थ स्टेप जो है आपका, अगर जो कैंडिडेट है वो या फैमिली में राशन कार्ड है आपका तो यहाँ पे राशन कार्ड धारक हैं तो राशन कार्ड को यहाँ पे यस कीजिएगा, अदरवाइज आपको राशन कार्ड होल्डर नहीं है तो आपको नो कीजिएगा। तो यहाँ पे फैमिली में राशन कार्ड होल्डर नहीं है तो यहाँ पे नो करता हूँ। अगर आप यहाँ पे यस करते हैं तो आपको सिंपल यहाँ पे राशन कार्ड का नंबर देना होगा। तो यहाँ पे आप फिल कर लीजिएगा अपना राशन कार्ड नंबर, तो यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ और इसका प्रूफ भी आपको लगाना होगा डॉक्यूमेंट में। तो इसके बाद आपका सिक्स स्टेप आता है आपका कि आप टैक्स पे करते हैं तो इसकी ज़रूरत नो कर दीजिए। सेवन्थ स्टेप में आपको अपने बच्चों की मंथली जो आप इन कितनी आप यहाँ पे फीस पे करते हैं वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देनी है। सिक्स एट स्टेप में आपको यहाँ पे अपनी एनुअल इनकम जितनी भी आप इनकम आपके एनुअल इनकम है वो आपको फिल करनी है, जितने भी आपको सर्टिफिकेट बनवाना है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। तो यहाँ पे मैं अपनी इनका एनुअल इनकम यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ जितने का मुझे income certificate यहाँ पे बनवाना है। इसके बाद आपको देखिए नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए यहाँ पे अपने फैमिली में अगर कोई आपका अर्न करता है तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पे देनी होगी। तो यहाँ पे आपको जो भी आपकी फैमिली में अर्न करता है, आपकी वाइफ अर्न करती है, आपके फादर अर्न करते हैं, जो भी अर्न करते हैं जिसके उसका आपकी डिटेल यहाँ पे फिल करनी है, इसका आपको नेम देना है, उससे कैंडिडेट का रिलेशन क्या है वो देना है और कितना अर्न करता है मंथली वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अगर आपके फैमिली में कोई अर्न नहीं करता है तो आपको क्या करना है, डिटेल तो फिर भी देनी है, किसी एक की डिटेल दे देना और जो मंथली इनकम देते हैं आप उसमें आपको जीरो डाल देनी है। इस तरह से आप यहाँ पे ऐड रो में ऐड करके सेम तरीके से आप फिल भी कर सकते हैं अगर अदर कोई पर्सन यहाँ पे अर्न करता है, अदरवाइज आपको फिल नहीं करना है। तो इसके बाद आपको स्क्रॉल करना है और कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आप देखिए नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे जो कि आपका डॉक्यूमेंट स्टेप रहेगा। यहाँ पे आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट ऐड करने हैं, जो कि पहला आता है आपका आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है, दूसरा आपको करना है इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन अपलोड करना है, तीसरा आपको रेजिडेंस प्रूफ अपलोड करना है, फोर्थ रहेगा आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको अपलोड करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डिजी लॉकर का। अगर आपके डॉक्यूमेंट डिजी लॉकर पे है तो आप यहाँ पे फैच के ऑप्शन पे क्लिक करके डिजी लॉकर से डायरेक्ट आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। अब देखिए आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, जिसके लिए आपको सेल्फ डिक्लेरेशन सामने अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे देखिए सेलेक्ट डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है सेल्फ डिक्लेरेशन। इसके बाद देखिए आपको नीचे आपको ऑप्शन मिलता है जनरेट सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपका जनरेट हो जाएगा। इसको आप प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा या फिर इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे आपको देखिए नीचे आपको स्क्रॉल करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ बेनिफिशरी। यहाँ पे आपको कैंडिडेट के साइन करने हैं और यहाँ पे अगर माइनर केस है कैंडिडेट तो यहाँ पे आपको पेरेंट्स के साइन करने होंगे। आप देखिए साइन कैसे करने हैं, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए अगर आपके पास प्रिंटर है, प्रिंटर निकाल से प्रिंट निकालने के बाद इसका साइन करके आपको स्कैन कॉपी आप इसको स्कैन कर लीजिए PDF File में, या फिर आप इसको जेपीजी फाइल में आप इसको स्कैन कर लीजिएगा और मैक्सिमम साइज आपको हंड्रेड के भी रखना है। अब दूसरा तरीका मैं जो आपको बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको अपने जो आपका प्रिंटर नहीं है अगर आपके पास, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप इसमें PDF File में कैसे सिग्नेचर करना है, इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस वीडियो को देखकर कि कैसे आप डायरेक्ट अपने फ़ोन से या अपने कंप्यूटर से अपनी PDF File के अंदर आप साइन कर सकते हैं, तो आप डायरेक्टली इस पर साइन कर लीजिएगा। तो मैं सेम तरीके से मैंने यहाँ पे साइन किए हैं विदाउट प्रिंटर का यूज किए हुए कि मैंने अपने कैसे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म पे अपने कैंडिडेट के साइन किए हैं, तो वो आप इजीली देख सकते हैं उस वीडियो को। तो वीडियो को लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों डॉक्यूमेंट रेडी होने के बाद आपको वापस होम पे जाना है। होम पे जाने के बाद अब आपको देखिए दोबारा से जाना कहाँ पे है, जाना है अप्लाई online के ऑप्शन में और इस पर जाना है पेंडिंग फॉर सबमिशन के ऑप्शन में। इस ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है प्रिंट फॉर डॉक्यूमेंट अपलोडिंग के ऑप्शन पे। यहाँ पे आप डायरेक्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है, जिसके लिए अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है। इसमें सेलेक्ट डॉक्यूमेंट में आप आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, driving licence, ration card, PAN card, passport upload कर सकते हैं। तो सिंपल मैं यहाँ पे आप, आपको प्रेफर करूँगा कि आप आधार कार्ड अपलोड कर लीजिएगा। तो आधार कार्ड के ऑप्शन को मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे पहले से ही DOMICILE सर्टिफिकेट बनाया हुआ था, तो यहाँ पे मुझे एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपको भी ऑप्शन मिल रहा है तो आप यहाँ पे एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट अगर आपको शो कर रहा है तो आप यहाँ पे इसको क्लिक करके आप डायरेक्ट अपलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप फ्रेश अप्लाई कर रहे हो तो आपको ये ऑप्शन शो नहीं करेगा, तो आपको डायरेक्ट शो करेगा सेलेक्ट डिपार्टमेंट। तो यहाँ पे डिपार्टमेंट में आपको क्लिक करना है, जो कि आपका डिपार्टमेंट रहेगा यूआईडी। डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है यूआईडी। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट नंबर देना है अपना, जो भी डॉक्यूमेंट नंबर है आपका, यानी आधार कार्ड नंबर जो है आपको फिल कर लेना है। फिल करने के बाद देखिए आपको सिलेक्ट करना है अपना डॉक्यूमेंट।
डॉक्यूमेंट फाइल है आपको चूज़ करनी है। यहाँ पे आप फाइल जो साइज़ रखना है हंड्रेड के बी रखना है, जे पी जी और पी डी एफ फॉर्मेट में आपको यहाँ पे अपलोड करना है। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपकी फाइल अपलोड हो जाएगी और फाइल किस तरह से अपलोड आएगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं अपने एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेता हूँ जल्दी से। पहले अपलोड करने के बाद देखिए इस तरह से अपलोड हो जाएगी आपकी फाइल। इसका आपको यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आप ये चेक भी कर सकते हैं कि आपकी फाइल अपलोड हुई है या नहीं हुई है। तो यहाँ पे इसको कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद आपको जो सेकंड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन। अगर आपने येस किया है तो ये डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, अगर नो किया है तो नहीं करना होगा। इसके लिए अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सिलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट जो कि मेरा इलेक्ट्रिसिटी अपलोड बिल है जो थ्री मंथ्स ओल्ड होना चाहिए। डिपार्टमेंट यहाँ पे अदर रहेगा। अदर डॉक्यूमेंट नेम में आपको जो आपका बिजली बिल का कनेक्शन का नेम है वो आपको यहाँ पे कनेक्शन प्रोवाइडर का नाम यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर जो आपका बिल नंबर होगा बिजली बिल का वो यहाँ पे अपना बिल नंबर आपको फिल कर देना है। बिल नंबर फिल करने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। सेम पी डी एफ और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए और मैक्सिमम साइज आपका हंड्रेड के बी रहना है। तो चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करके मैं अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पे जल्दी से अपलोड कर लेता हूँ। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करता हूँ। टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए मेरे यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन भी अपलोड हो चुका है। इसके बाद मुझे अपलोड करना है रीजन प्रूफ। तो इसके लिए मुझे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद सेम तरीके से मैंने यहाँ पे अपना सेलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में आप Aadhaar card, driving licence, passport, rent agreement डाल सकते हैं, टेलीफोन बिल डाल सकते हैं, वाटर बिल डाल सकते हैं। तो काफ़ी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड ही अपलोड कर रहा हूँ। तो सेम तरीके से जैसे मैंने अपना नेटिव प्रूफ अपलोड किया था उसी तरीके से मैं अपना यहाँ पे जो आधार कार्ड है मैं यहाँ पे दोबारा से अपलोड कर लेता हूँ। अपना सेलेक्ट करता हूँ डॉक्यूमेंट, यू आई डी और डॉक्यूमेंट नंबर यानी आधार कार्ड नंबर देना है, चूज फाइल करनी है, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है, अपलोड के ऑप्शन भी क्लिक करना है। तो सेम तरीके से मैंने यहाँ पे अपना आधार कार्ड भी अपलोड कर लिया है रजिस्ट्रेशन प्रूफ में। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे तीन डॉक्यूमेंट हमारे अपलोड हो चुके हैं, इसको आप व्यू भी कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट डॉक्यूमेंट होता है हमारा सेल्फ डिक्लेरेशन जो मैंने अभी रेडी किया था, उसके लिए आपको अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। यहाँ पे आप नेक्स्ट स्टेप में आपको सिलेक्ट डॉक्यूमेंट करना है जो कि सेल्फ डिक्लेरेशन रहेगा। सिलेक्ट डिपार्टमेंट में अदर रहेगा। अदर डिपार्टमेंट नेम में आपको यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू डाल देना है या फिर सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म डाल सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू डाल देता हूँ। एक बार डॉक्यूमेंट नंबर डालना है। डॉक्यूमेंट नंबर आपका क्या होगा आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के लिए। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर जो होता है, जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, आप उसको ओपन करके देखेंगे तो आपका टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी नंबर होगा, उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। नोट डाउन करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट नंबर पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको फाइल चूज करनी है। फाइल का साइज आपको पीडीएफ जेपीजी रखना है और मैक्सिमम साइज आपको हंड्रेड के बी रखना है। तो मैं जल्दी से अपनी अपनी सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो मैंने यहाँ पे अपना यहाँ पे यहाँ पे इस पर साइन किया था वो यहाँ पे आपको ओपन कर लूँ देता हूँ और उसको अपलोड कर लेता हूँ। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करता हूँ और फिर अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। जैसे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए मेरे सेल्फ फॉर्म अपलोड हो चुका है। इसको आप व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ है नहीं हुआ है। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपको कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे।
नेक्स्ट स्टेप जो आता है आपका फोटोग्राफ का, तो यहाँ पे आपको फोटो अपलोड करना है। तो यहाँ पे मेरी पहले से फ़ोटो अपलोड है क्योंकि मैंने DOMICILE CERTIFICATE के लिए अप्लाई किया है। तो आपको फ्रेश अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे जाना है या चूज कैप्चर कर सकते हैं डायरेक्ट अपने कंप्यूटर से। तो अपलोड में जहाँ भी आपकी फाइल रखी हुई है, आपकी फ़ोटो रखी हुई है, वो आपको यहाँ पे चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करके अपलोड कर लेनी है। जो मैक्सिमम साइज है आपको फिफ्टी के बी रखना है और फॉर्मेट आपका जेपीजी होना चाहिए। इसके बाद आपको अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे फोटो अपलोड हो जाएगी। इसके बाद आपको कंटिन्यू फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको वेरीफाई कर लेनी है अपनी एप्लीकेशन कि आपने जो एप्लीकेशन आपने फिल किया है वो करेक्ट फिल किया है। अगर कोई मिस्टेक हो गया तो एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन को एडिट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपल फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पे मैं फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ।
क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आपका एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको एंटर ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको ओटीपी फिल कर लेना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा, तो ये आपका कुछ टाइम के लिए रहता है। इसके बाद आपको रिसेंड भी कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे ओटीपी फिल कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस हो जाएगी। इसके बाद देखिए आपके सामने एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाएगी। इसको आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। इसमें आपका एप्लीकेशन नंबर होगा, आपके registration आईडी नंबर होगा, आपका यहाँ पे नेम होगा एप्लीकेंट का, एप्लीकेंट यहाँ पे जो किस लिए अप्लाई किया है वो शो करेगा, साथ में सब कुछ आपके यहाँ पे शो करेगा। अब आपको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। और प्रिंट आउट निकालने के बाद देखिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक ऐप मैसेज दिया होगा। आपको क्या करना होगा, अपने विद इन सेवन डेज के अंदर आपको अपने नियर आपको जो आपका कॉन्टैक्ट एड्रेस दिया है इस पर आपको विजिट करना है, यानी जो आपका एस डी एम ऑफिस होगा उस पर आपको विजिट करना है और अपने डॉक्यूमेंट जो भी आपने अपलोड किए हैं उसके आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और एक स्कैन कॉपी आपको अपने पास रखनी है। और 10 बजे से लेके आपको 1 बजे के बीच में आपका टाइमिंग दिया हुआ है और एक लंच टाइम के बाद टाइमिंग दिया है। इस टाइम में जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करानी है, अपनी स्कैन कॉपी भी साथ में ले जानी है और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको अपने साथ रखने हैं जो आपने अपलोड किए हैं। तो ये जाके आपको वेरीफाई करा देना है। वेरीफाई कराने के बाद विद इन सेवन डेज के अंदर आपका जो income certificate है वो आपको इशू कर दिया जाएगा और आप उसको सेम वेबसाइट पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। प्रिंट आउट के साथ क्या क्या ले जाना है आपको, इसका प्रिंट आउट ले जाना है इस एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट स्लिप का, साथ में जो अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करें उनके जो आपके ओरिजिनल कॉपी आपके साथ होनी चाहिए और इनकी स्कैन कॉपी और जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो उसका भी आपको कॉपी ले जानी है, उसको भी आपको प्रिंट आउट लेके उसको आपको ले जाना है साथ में। ले जाने के बाद आपको वेरीफाई करा लेना है और वेरीफाई कराने के बाद आपको विद इन सेवन डेज के अंदर आपका जो income certificate आपका बन के रेडी हो जाएगा और उसको आप e-District की वेबसाइट से ही डाउनलोड कर सकते हैं। उसको कैसे डाउनलोड करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से अपने income certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।